सेक्टर्स और कौन से फोकस में रहने चाहिए इस साल के लिए, आने वाले साल के लिए, ये हमने एक मेगा पोल किया है। जैसा जी आज सुबह कह भी रहे थे, कुछ सेक्टर्स हैं जो आपके रेडार पर रहने चाहिए। बाजार के जानकार कौन से सेक्टर्स अपने रेडार पर रखे हैं, ये भी एक बार जान लेते हैं। हमारे साथ तैयार हैं आशीष चतुर्वेदी, इस साल का आखिरी मेगा पोल कर कर। आशीष बताइए, इस बार सेक्टर्स पर फोकस है, क्या कह रहे हैं जानकार?
दीपांशु, सेंटिमेंट्स को समझा हमने, बाजार के जानकारों से बात की, टेक्निकल्स हैं, फंडामेंटल्स हैं, या फिर दोनों ट्रैक करते हैं उनसे बात की, लेकिन सेंटिमेंट्स को देखिए क्वांटिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इससे पहले जितने भी पोल्स हमने आपको बताया इसमें परसेंटेज थे, लेकिन ब्रॉडली जो मार्केट के जानकारों से बात करके हमें लगा है वो मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले वो स्टॉक्स बता देता हूं जिनसे आपको दूर रहना चाहिए, यानी इस साल 2022 में इनका प्रदर्शन ठीक ठाक नहीं देखने को मिल सकता है। इनमें सबसे पहला नाम आता है अगर आप देखें तो ऑटो, एविएशन और एफएमसीजी। ज्यादातर ब्रॉडली जब मैंने जानकारों से बात की तब लगभग सभी का यह कहना था कि यहां पर आपको बाजार के विपरीत एक अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। तो अगर आप नया निवेश कर रहे हैं तो इन सेक्टर्स को आप थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन पूरा भरोसा बना हुआ है एफ आई इस वित्त वर्ष, माफ कीजिएगा, पूरे साल में 2021 में भी अगर आप देखें तो काफी बढ़िया रिटर्न दिया मेटल्स ने, और माना जा रहा है कि 2022 भी मेटल्स के लिए होगा। ये टॉप पे क्या लगभग सभी का मानना है, टेक्निकल्स, फंडामेंटल्स सबका भरोसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर आप देखें तो बैंक्स यहाँ पर भी देखें इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा मुश्किल वक्त चल रहा है, लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो बैंकों पर बाजार के जानकारों को भरोसा और मान रहे हैं कि यहाँ से आपको बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और रियल एस्टेट जो कि थीम अभी जस्ट पिकअप करना शुरू किया है, वहां पर अगर आप देखें तो टेक्निकल्स और फंडामेंटल्स दोनों एनालिस्ट का भरोसा है, तो दूर रहना है ऑटो, एविएशन और एफएमसीजी से। नया निवेश करना चाहते हैं तो मेटल्स, बैंक्स और रियल एस्टेट ये टॉप सेक्टर रहेंगे।
मेटल्स, बैंक्स, रियल एस्टेट, ये कुछ टॉप सेक्टर्स रहने वाले हैं आपके लिए जो नए साल में भी आपको अच्छा एक्शन दिखा सकते हैं। ऑफ कोर्स हमारा तो फोकस पूरा इन स्पेसेस पर रहा ही है, लगातार एक्शन भी भरपूर आपको बनते हुए दिखेगा। अनिल जी भी बात कर रहे थे, पीएसयूज भी रखी नजर, टेक्सटाइल एक और स्पेस है जहां पर अच्छा एक्शन आ सकता है, एग्री थीम बजट से पहले आपको आती हुई दिखेगी। तो कई सारे सेक्टर्स हैं जहां पर आपको करना है फोकस। आप कौन से सेक्टर्स पर नए साल में नजर रख रहे हैं ये भी हमें बताएं। हमारे ट्विटर हैंडल पर जाइए और ये पोल आपके लिए भी है तैयार, कमेंट्स पे बताइए भी आपको क्या लगता है नए साल में आउट परफॉर्मर्स कौन से रहेंगे। सर
बिल्कुल, और ये पोल आप भी अपनी राय जरूर रखें, राय देने का हक सबको है, स्पेशली सोशल मीडिया के जमाने में।
हम सबको है हंड्रेड परसेंट
और सोशल मीडिया के जमाने में आपको एक और आजादी, एक से ज्यादा राय भी रख सकते हैं।
जी <laughs> बिल्कुल।
हाँ, और उसके लिए बड़ा आसान काम है, आप चाहे जितने ट्विटर हैंडल बना लें <laughs> ताकि अगर ये भी बताना चाहे कि भाई मेरी एक ही चीज पे दो राय होता ही है।
हेज करना चाहे तो एक पर यस एक पर नो।
अरे भाई साहब आजकल पूछो मत, कम से कम ज्यादा नहीं तो बीस पच्चीस AnilSinghvi तो हैं, सेम फोटो वाले, <laughs> सेम हुलिये वाले फेसबुक पे कर हर तीसरे दिन मेरे पास आता है मैसेज, सर आपकी एक और फेक आईडी है।
हाँ आराम से। <laughs>
<laughs> मैं कहाँ कहाँ किस किस को, कोई बात नहीं सर।
क्या करोगे कितना,
चलिए, जब तक आप ओरिजिनल और फेक में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं तब तक दिक्कत नहीं। जहां जहां कुछ कुछ लोग नहीं, बहुत सारे लोग हैं ना, वो मेरे नाम से मैसेज भेजते हैं, पैसे मांगे, बोले मैं बड़ी मुश्किल में हूँ, जरा मुझे पंद्रह हजार भेज दो।
हाँ। यस,
<laughs> भाइयों, पहली चीज तो ये भगवान ना करे मैं मुसीबत में आऊं, दूसरी चीज मुसीबत में आऊंगा तो पंद्रह हजार रुपए के लिए तो नहीं होऊंगा, और तीसरी बात अगर आ भी गया तो कम से कम मेरे फोन में इतने नंबर तो हैं, इतने दोस्त लोग तो भगवान की दया से हैं, उनसे मांगूंगा, फेसबुक पे जाके क्यों मांगूंगा? <laughs> बराबर है।
ये अजीब है सच में।
हाँ, मतलब ये तो जो देने की सोचे ना उसको कम से कम ये सोचना चाहिए, मांगने के दूसरे तरीके बहुत हैं। सब प्लीज ऐसी चीजों को इग्नोर करें। आइए बिगुल सिद्धार्थ जी के लिए सुपर सिद्ध।